अग्हारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं तो डाइबिटीज ठीक करना है तो सबसे पहले कॉलेस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा यह बात सबसे आसान है समझें तो इसलिए डाइडिटीज के मरीज को कॉलेस्ट्रोल की चिंता ज्यादा करनी चाहिए बनिस्वत की शुगर की हम शुगर खाएं कि ना खाएं ये इतना महत्वकूर नहीं है इससे ज्यादा महत्वकूर है कि आप ऐसा धोजन कभी भी ना क्योंकि कॉलेस्ट्रोल के बढ़ने से आपको डाइडिटीज होती है इंसुल्न उससे आलसी हो जाती है काम करने लायक नहीं रहता है बहुत कम ऐसे मरीज होते हैं जिनकी पैंक्रियास खतम हो जाए या काम बिल्कुल ना करें और इंसुलिन बनाना बन कर दें ऐसे बहुत कम मरीज होते हैं अगर एक लाट मरीजों को हम देखेंगे तो उसमें से आठ या दस मरीज ही ऐसे मिलेंगे जिनकी पैंक्रियास बिल्कुल काम नहीं कर रही है या इंसुलिन बन नहीं रही है लेकिन ज्यादा मरीज ऐसे मिलते हैं, जिनके इंसुलिन तो बन रही है, लेकिन वो एक्टिव नहीं है, आलसी हो गई है, काम करने में उसको ततपरता नहीं है, तेजस्विता नहीं है, तो आप उसको थोड़ा तेज बनाएए, एक्टिवेट कर दीजे, और उसका सबसे कि आपके शरीर में कॉलेस्टरॉल थोड़ा कम कर दीजे, तो डाइबटीज के मरीजों को सबसे ज्यादा काम करने की ज़रूरत है इस विशह पर, कि उनका कॉलेस्टरॉल कम हो, तो खान पान ऐसा रखिए, जिसमें कॉलेस्टरॉल कम से कम होता चला जाए, अब आप ये प ये डालडा सबसे ज्यादा कॉलेस्टरॉल को बढ़ता है, डालडा किसी दी नाम से मिले, वो गगन के नाम से मिल सकता है, वो बजरंग बली के नाम से मिल सकता है, रूची के नाम से मिल सकता है, किसी भी नाम से मिल सकता है, डालडा आप समस्ते है, वेजीटेबल ओल, वरस गी ये बिलकुल मत खाई कियों कि इसी से कॉलेस्टरोल बठता थे घूमत खाये दूसरी कौन्सी चीजमा खाएं इससे सब्सक्रों बढ़ता है दुनिया में दो भी चीजा हैं ईस्थाग dua खुलस्टरोल बचार एक तो यहhertz व्लशु पती गी वो किसी भी नाम से मिले और दूसरा है मास वो चाहे कोपडी का हो, मुर्गी का हो, चाहे मुर्गे का हो, बकरे का हो, बकरी का हो, बहस का हो, बहसे का हो, गाय का हो, किसी भी जानवर का मास कॉलस्टॉल बढ़ता है, किसी भी जानवर का मास कॉलस्टॉल बढ़ता है, इस बात को बहुत ध्यान से आप समझ लीजिए सुन लीजिए कोई भी जानवर दुनिया में मास के रूप में अगर खाया जाए तो मनुष्य शरीर के कॉलेस्ट्रोल को सबसे जादा बढ़ाता और दूसरा कॉलेस्ट्रोल को बढ़ने वाला जो कारफ है वो है डालडा गगन, रुची, सोया यह बनस्पती घ जो कॉलेस्ट्रोल को बढ़ते हैं तीसरी और आपनी चीज वो क्या है वो है आजकल मिलने वाले रिफाइंड तेल जो मैंने आपकल आप से कहा था कि अगर आप अपनी जिंदगी में किसी से नफरत कर सकते हैं तो रिफाइंड तेल से नफरत करेंगे वो डवल हो या सिंगल रिफाइंड हो किसी भी नाम का रिफाइंड तेल मत खाये कॉलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा वनस्वती घी मत खाये कॉलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा मासा हारी खाने को बिल्कुल छोड़ दीजे कॉलेस्ट्रॉल बिल्कुल नहीं बढ़ेगा